बच्चों पेज नंबर पाँच पर आ जाइए, पैसेज नंबर पाँच हम स्टार्ट कर रहे हैं। ये passage stop said the other से लेकर पैसे पेज नंबर छः पर ग्रेटिफाइड टू हियर इट तक है। अब ये हुआ कि जैसे ही उसने उससे बोलना शुरू किया कि एक ऐसी औरत है, इसने ग्राहक ने उसको ज्योतिषी को खामोश कर दिया। स्टॉप सेड द अदर, बंद करो ये सब, I don't want all that, मुझको ये मत बोलो औरत औरत के बारे में। Shall I succeed in my present search or not, अभी मैं जिसको ढूंढ रहा हूँ वो मेरे को मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये बोलो। वो किसी को ढूंढ रहा था। आंसर दिस एंड गो, ये जवाब दो और घर को जाओ, टाइम हो रहा। अदरवाइज नहीं तो I will not let you go, मैं तुमको जाने नहीं दूंगा। टिल you डिस डिसगॉर्ग, यहाँ तक कि तुम under pressure all your coins, सारे सारे पैसे छीन लूँगा तुमसे। एस्ट्रोलॉजर को क्या दे रहा धमकी। द एस्ट्रोलॉजर मटर्ड, उसने बड़बड़ाया, फ्यू इनकैनेशंस, और कुछ उसने ऐसा इनकैनेशन इन मंत्र, magical words, and replied all right all right, ठीक है ठीक है, I will speak, मैं बोलता हूँ बोलता हूँ, but will you give me a rupee, एक रुपया दोगे क्या? If what I say is convincing, अगर मैं सच बोला तो एक रुपया देना पड़ेगा, otherwise I will not open my mouth, नहीं तो मुंह नहीं खोलूंगा अपना मैं। And you may do what you like, तुमको जो बोलना है करो। After a good deal of haggling, और तो थोड़ी बार्गेनिंग, हैगलिंग यानी बार्गेनिंग के बाद द अदर एग्रीड, सामने वाला ग्राहक राजी हो गया, ठीक है ठीक है। The astrologer said you were, ठीक है ठीक है मैं दूंगा तुमको, ओके। तो एस्ट्रोलॉजर ने उसको बोलना शुरू किया, देखो एक बात बताता हूँ, एक मर्तबा तुमको मरने के लिए छोड़ दिया गया था, मरते मरते बचे तुम, you were left for dead, तुम एक बार मरते मरते बचे, एम आई राइट, क्या मैं सही हूँ? ओह अरे बिल्कुल सही बोल रहे हो तुम, टेल मी मोर, बोलो बोलो और बोलो, सही बात है ये तो। हाँ, a knife has passed through you you once, एक बार तुमको चाकू मारा गया था, नाइफ, एस्ट्रोलॉजर ने उससे कहा। गुड फेलो, क्या बात कर रहे हैं, सही बात है। ही बेयर्ड हिज चेस्ट, उसने फ़ौरन अपना शर्ट उठाया और चेस्ट अपना सीना बताया, टू शो द स्कार, यानी जख्म का निशान भी बता दिया चाकू का। व्हाट एल्स, उसके बाद क्या हुआ था बोलो बोलो। उसके बाद ज्योतिष ने उसको बताना बताना शुरू किया, and then you were pushed into a well nearby in the field, और बाद में तुमको एक वेल, एक कुएं में डाल दिया गया था, खेत में एक कुएं में धकेल दिया गया था। You were left for dead, और तुमको वहाँ पे मरने के लिए फेंक दिया गया था। अरे बिल्कुल सही बोल रहे तुम। उसने कहा I should have been dead, मैं तो मर जाता। If some passer by had not chance to peep into the, तो अच्छा हुआ कि एक पासर बाय वहाँ से मुसाफिर गुजरा, उसने पीप यानी झांका कुएं में और मेरे को निकाला। बड़ा ताज्जुब से उसने कहा, वो तो ओवरवेलम एंथुजियाज्म हो गया कि क्या बात है, क्या सही बता रहे हैं।
When shall I get at him, अच्छा ये बताओ कि मैं उसको कब पकड़ूंगा जिसने मेरे को कुएं में फेंका था, उस तक कब पहुं-, कब पहुंचूंगा मैं। He asked clenching his fist, ऐसा उसने ऐसा अपना वो अपने मुट्ठी को ऐसा जोर से ऐसा उसको मैं देख लिया उसको तोड़ दूंगा। डाइड फोर, तो बताओ मैं कब पकड़ूंगा। इन द नेक्स्ट वर्ल्ड, कब पकड़ूंगा? अगले जन्म में पकड़ेंगे तुम उनको नेक्स्ट वर्ल्ड में, अभी नहीं पकड़ सकते तुम। Answer the astrologer, he died four months ago, जिसने तुमको चाकू मारा था ना वो चार महीने म-, पहले मर गया है, इन ए फार ऑफ टाउन, बहुत दूर गांव में। हाँ, अब नहीं पकड़ सकते तुम। You will never see any more of him, अरे पकड़ने के बाद दूर छोड़ो, अब तुम उसको देख भी नहीं सकते, मर गया हो। The other groaned on hearing, उसको तो ये सुनकर बड़ा अफसोस हुआ, अरे यार जिसकी तलाश में अपन घूम रहे हो मर गया। द एस्ट्रोलॉजर प्रोसीडेड, उसके बाद एस्ट्रोलॉजर ने आगे कहा, गुरु नायक, तुम्हारा नाम गुरु नायक है क्या? ओ हो, you know my name, एकदम अचंभे में पड़ गया, तुमको मेरा नाम भी मालूम है? The other said taken aback, उसने हाथ अपना पीछे खींच लिया। अरे as I know all other things Guru Nayak, मुझे सब पता है तुम्हारी दूसरी बातें, नाम क्या सब जानता हूँ, मैं ज्योतिषी हूँ। लिसन केयरफुली, सुनो, to what I have to say, मुझे क्या कहना है। Your village is two days journey due north of this town, इस टाउन से तुम्हारा विलेज जो है वो दो दिन का सफ़र लगता जाने का है वहाँ पे, बाय ट्रेन अगर तुम गए तो, हाँ बहुत दूर है, है ना, नॉर्थ में है। टेक द नेक्स्ट ट्रेन, एक काम करो, मैं एक इलाज बताता, ट्रेन पकड़ो एंड बी गॉन, और यहाँ से निकल जाओ। I see once again great danger to your life, मैं तुम्हारे हथेली में देख रहा हूँ कि तुम्हारी ज़िंदगी को बहुत खतरा है। If you go from, if you, uh, go from home, अब अगर तुम घर से निकले तो तुम्हारी लाइफ को बहुत खतरा है। He took a pinch of sacred, उसने फिर एक चुटकी भर स्केयर वो पवित्र राख उठाई and held it to him, और बोला हाँ रखो, rub it to your forehead, या पेशानी पे लगा लो, एंड गो होम, और जल्दी से घर जाओ। नेवर ट्रैवल साउथवर्ड, साउथ की तरफ मत जाना, नॉर्थ की तरफ जाओ घर पे। And you will live to be hundred, और मैं जैसा बोल रहा हूँ अगर वैसा करोगे तो सौ साल जियोगे, अदरवाइज तुम्हारी लाइफ खतरे में है। इसने पूछा why should I leave home again, मैं दोबारा घर घर, घर से निकलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। The other said reflectively, I was only going away now and then to look for him and to choke out फिर life if I meet him. मैं निकला ही घर से इस वास्ते कि आज नहीं तो कल मुझे वो मिलेगा जिसने मुझे चाकू मारा था, and I will choke out his life I meet him, मैं उसको तो ख़त्म कर दूंगा साले को जो है वो। He shook his head regretfully, उसने कहा कि ऐसा मत करो, he has escaped, he has escaped my hand, sir वो कितने दिन बचेगा मेरे हाथ से। I hope at least he died as he deserve, और मौत तो उसको एक दिन आने की थी, वो तो मरने वाला है, हाँ वो मरने के काबिल इंसान है, ऐसा वो उसको बोल रहा है। यस सेड द एस्ट्रोलॉजर, हाँ हाँ ठीक है ठीक है, लेकिन तुमको पता है जिसको तुम ढूंढने निकले हो, जिसने तुमको चाकू मारा था, वो तो ट्रक के नीचे आके मर गया। ही वाज क्रश्ड, कुचल गया, अंडर ए लॉरी, एक लॉरी में आके कुचल गया वो। The other look gratified to hear it, ये सुन के उस ग्राहक को बड़ा ग्रेटिफाइड लगा, यानी प्लीज सेटिस्फाइड हो गया वो, अरे वाह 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 वाह, चलो अपने साथ इसने ऐसा किया था, इसका भी अंजाम बुरा हो गया, यानी ये भी ट्रक के नीचे आके ख़त्म हो गया। ओके, पैसेज नंबर फाइव यहाँ पे स्टार्ट ख़त्म हुआ है। हाँ ठीक है बच्चों, डाइजेस्ट के पेज नंबर ट्वेल्व पर आ जाइए। हम पैसेज नंबर फाइव की एक्टिविटी सॉल्व कर रहे हैं। ग्लोबल अंडरस्टैंडिंग में read the following sentences and choose the correct one. Alternative answer एक सही होता है, जैसे तीन तीन दिए जाते हैं, कोई एक आपको लिखना पड़ता है, गौर से पढ़ना पड़ता है। The astrologer says that if Nayak does not leave his village again, उसने उसको कहा कि अगर तुम तुम्हारा देहात दोबारा नहीं छोड़ोगे तो तुमको क्या, क्या होगा, you will face danger. हाँ, अब, अब देहात मत छोड़ना, खतरा है। Second, Guru Nayak consult the astrologer. Guru Nayak ने एस्ट्रोलॉजर को कंसल्ट किया because he wants to क्या, get the answer to a specific question, उसके सवाल के जवाब अच्छा आता था। सी है, Guru Nayak is looking for the man who tried to kill him. वो उसको तलाश कर रहा था उस आदमी को और वो उसको मारना चाह रहा था, है ना। तो क्यों मारना चाह रहा था? टू टेक हिज रिवेंज, क्योंकि उसका बदला लेना चाहता था। D, the astrologer's remarks make Guru Nayak feel all the following except. Astrologer के जो रिमार्क थे वो गुरु नायक को क्या महसूस करा रहे थे कि वो सस्पिशियस, यानी शको शुबात पे मुब्तला। नेक्स्ट है ट्रू फॉल्स, है ना, सही सेंटेंस ट्रू है तो ट्रू लिखिए, फॉल्स है तो फॉल्स लिखिए। जैसे the astrologer gave a correct prediction to the client about his past, सही बात बताया, ट्रू है, है ना। The astrologer tried to back out of the deal, उसने, उसने समझौता तोड़ दिया, नो फॉल्स है। नेक्स्ट है the astrologer resulted himself from, rescued himself from Guru Nayak revenge, Guru Nayak revenge से उसको रेस्क्यू। सेंटेंस ट्रू है तो ट्रू लिखिए, फॉल्स है तो फॉल्स लिखिए, पैसेज में बराबर पढ़ लीजिए। कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन में कंप्लीट द वेब है, है ना। वेब में, वेब डायग्राम में क्या है, astrologer told the man that, astrologer ने उस आदमी से क्या क्या कहा। पहले कहा he had been stabbed with a knife, आपको चाकू मारा गया था। He had been pushed into a well, उसको आपको कुएं में ढकेला गया था। He had been left for dead, आपको मरने के लिए छोड़ दिया गया था। The attacker had died four months ago, और चार महीने पहले आपका अटैकर यानी आपको हमला करने वाला भी मर गया। ये बातें उसने एस्ट्रोलॉजर को, एस्ट्रोलॉजर ने उस आदमी को कही थी। नेक्स्ट है Uh, complete the following with what had happened to Guru Nayak's enemy according to the astrologer. Astrologer के मुताबिक गुरु नायक के दुश्मन को क्या हुआ था? ट्रक ने क्रश, क्रश किया था ना शायद, है ना। According to the astrologer Guru Nayak's enemy had died, मरा। He had been crushed by a lorry, हाँ एक लॉरी के टायर में आके खत्म हो गया। ए थ्री में इंटरप्रिटेशन में क्या है, देखिए एक सेंटेंस दिया गया है, उसको कंप्लीट करना है। जैसे the man was left for dead because, उस आदमी को मरने के लिए छोड़ दिया गया था क्योंकि, अब आपको लिखना है आगे उसका रीजन क्या है, because he had been pushed into a well in a field, है ना। हाँ, उसको किसी ने कुएं में ढकेल दिया गया, कुएं में ढकेल दिया था, ओके, मरने के लिए, और पासर बाय ने उसको देखा तो निकाला। नेक्स्ट है the man looked gratified because his enemy had met his death, man met him. वो आदमी बहुत ज़्यादा फिक्रमंद लग रहा था क्योंकि उसका एनिमी है ना, हाँ, his death by being crushed under a lorry. बहुत खुश लग रहा था, ग्रेटिफाइड यानी खुश लग रहा था, सॉरी, कि वो उसका दुश्मन क्रश होके मर गया है। पर्सनल रिस्पॉन्स में बहुत अच्छा क्वेश्चन है इसमें। सम सजेस्ट सम स्टेप्स, अभी पहले पढ़े अपन ने उसमें प्रिपरेशन में कि सुपरस्टिशंस को एराडिकेट करने के लिए, इल प्रैक्टिसेस को एराडिकेट अगर आपको सोसाइटी से करना है, यानी तोहम परस्ती को और ख़राब रस्म रिवाज को अगर आपको समाज से निकालना है तो आप क्या करेंगे? Education is the only solution for them. लोगों को तालीम याफ्ता बनाएंगे, साइंटिफिक एटीट्यूड लोगों में पैदा करेंगे, है ना, ये सारी चीज़ें हाँ हमको पैदा करना ज़रूरी है। We should give education to our society and we should develop scientific attitude. These are two, two important points for this question. Next है वोकैबुलरी। वोकैबुलरी ग्रामर हम बाद में करेंगे। वोकैबुलरी देखिए, meaning of words. Passer by किसे कहते हैं? पासर बाय कहते हैं person who happens to be going past something और समवन, है ना, स्पेशली ऑन फुट, राहगीर बोलेंगे उर्दू में, आपके बाजू से गुजरने वाला। पीप, पीप कहते हैं to peer into something cautiously, किसी जगह झांकना, है, किसी जगह झांकना। ओवरवेल्म कहते हैं ओवरकम को, है, यानी उसको मीन्स सॉल्व कर लेना। एंड ग्रोन कहते हैं made a low sound of distress, कराहना। ये तो बच्चों ये एक्टिविटी कंप्लीट हुई। अब हम देखेंगे पैसेज नंबर सिक्स। ओके, हाँ बच्चों, लास्ट पैसेज हम पढ़ने जा रहे हैं, passage number six, page number six. ये पैसेज में आपको ये इसमें स्टोरी एंड हो जाएगी और कुछ चीज़ें आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग मिलेगी, जो सस्पेंस है वो खुल जाएगा। चलिए, <coughs> The place was deserted by the time the astrologer picked up his articles and put them into his bag. जिस वक्त ज्योतिषी अपना सामान समेट कर बैग में रख रहा था उस वक्त तक सारे दुकानदार डिजर्टेड यानी अपने घर जा चुके थे। The green shaft was also gone, जो रोशनियाँ थी वहाँ पे रखी हुई वो भी चली गई थी चिरागों की। Leaving the place in darkness and silence, और वो जगह बहुत अंधेरा आ गया था और वहाँ पर सब जाने की वजह से खामोशी छा गई थी। The stranger had gone off into the night, वो ग्राहक भी वहाँ से चला गया था, उसको सारे सवालों के जवाब मिल गए थे। After giving the astrologer handful of coins, handful यानी मुट्ठी भर कॉइन्स उसने खुशी खुशी उसको दे दिए थे। हाँ, सारी बातें सही बताने पर। It was nearly midnight, तकरीबन आधी रात हो गई थी। When the astrologer reached home, घर पहुंचा अपने कॉइन लेकर। His wife was waiting for him at door, बीवी खड़ी दरवाजे पर उसका इंतजार कर रही थी ज्योतिषी का। एंड डिमांडेड एन एक्सप्लेनेशन, बोले क्यों इतना देर हो गई, क्या बात है। He flung the coins at her, उसने सारे के सारे कॉइन्स उसके हाथ में दिए पैसे। एंड सेड काउंट देम, गिनो इनको। One man give all that, एक आदमी नहीं दिया इतने सारे पैसे।
अच्छा, ट्वेल्व एंड हाफ आनास, साढ़े बारह आने। She said counting, उसको गिनकर। She was overjoyed, overjoyed, उसकी खुशी तो खुशी की इंतहा नहीं रही, इतनी खुश हो गई, इतने सारे पैसे आज कैसे क्या मिल गए। I can buy some jaggery, अब से तो इस, इस इन पैसों से तो थोड़ा सा मैं जैगरी गुड़ खरीदूंगी, एंड कोकोनट, और कल मैं इससे गुड़ और नारियल खरीदूंगी। And the child has been asking for sweets, कई दिनों से हमारा बच्चा कुछ गुड़ पट्टी यानी स्वीट खाने के, मीठा खाने चाहता है, so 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 many days now, है ना, कोई वो बनाएंगे, हम मीठा बनाएंगे। I will prepare some nice stuff for her, और कुछ ना कुछ मैं उसके लिए नाइस स्टफ कुछ मीठा कल बनाऊंगी। बहुत खुश हो गई वो। ये थोड़ा सा नाराज़ था और क्या कहा मालूम इसने, उस the swine has cheated me. Swine एक गाली है English में, एक्चुअली स्वाइन कहते हैं पिग को, पिग यानी खिंजीर। अब आप समझ जाइए, मैं वो अल्फाज नहीं इस्तेमाल करता जो उर्दू में राइज है उसके लिए। आ, उस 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 साले ने मुझे चीट किया है, यानी मुझसे मुझे धोखा दिया है। He promised me a rupee, वादा करा था कि एक रुपया देगा और दिया साढ़े बारह आने। Said the astrologer. She looked up at him, बीवी ने उसकी तरफ देखा और पूछा, you look worried, इतने सारे पैसे तुम लाए आज तो तुमने तो खुश होना चाहिए था, तुम इतने परेशान क्यों लग रहे हैं, what is wrong, क्या हुआ, क्या है, कोई कुछ गलत पेश आ गया क्या तुम्हारे साथ? नथिंग नथिंग, अरे कुछ नहीं, सब फालतू बात है। आफ्टर डिनर दोनों ने खाना खाया, सिटिंग ऑन ए पियोल, एक एक पियोल यानी एक किस्म का कॉट होता है, पलंग होता है, उस पर बैठे। ही ही टोल्ड हर, अब सुनाई उसने कहानी एस्ट्रोलॉजर ने अपनी बीवी को। Do you know, क्या तुम जानती हो कि great load is gone from me today, एक बहुत बड़ा बर्डन जो मेरे सर पर था ना, बहुत बड़ा बोझा था, वो आज निकल गया। बोले क्या? I thought I had the blood of a man on my hands all these years, इतने सालों से मैं सोच रहा था कि मेरे हाथ एक आदमी के खून से सने हुए हैं, यानी मैंने एक आदमी का मर्डर जो किया था, हुँ? तो वो मुझे बार बार याद आ रहा था कि मैं मर्डरर हूँ, मैं मर्डरर हूँ, हुँ? अब आया समझ में आपकी? That was the reason why I ran away from home, इसीलिए मैं घर से भागा था। सेटल्ड here, यहाँ आके बस गया था। एंड मैरिड you, और बीवी से कहा तुमसे शादी की थी। He is alive, आज वो आदमी मुझे ज़िंदा मिला है। अब आपके समझ में आई मैं हमने वो लाइन अंडरलाइन क्यों कराए थे, हाँ, पैसेज नंबर चार या तीन में। जैसे ही उसने माचिस जलाया था, है ना, और एस्ट्रोलॉजर ने उसका चेहरा देखा था, तो उसको ये एक्चुअली ये दोनों दोस्त थे, हुँ? और एस्ट्रोलॉजर ने उसको मारा था और मार के फेंक दिया था और इधर आकर एस्ट्रोलॉजर का पेशा इख्तियार कर लिया था। लेकिन जब उसने देखा कि अरे बाप रे, ये तो वही आदमी है जिसको अपन ने मारे थे, ये जिंदा है, तो अब आपको स्टोरी समझ में आएगी, है ना। When why I ran home from settled here and made you lie, he is alive. <laughs> अरे वो तो जिंदा है। She gasped, बीवी को तो सुन के सांस ही फूल गया एकदम। You tried to kill him, जो तुम ऐसे आदमी हो, तुमने उसको मारने की कोशिश की थी। यस, इन आवर विलेज, हाँ हाँ हमारे देहात में हम दोस्त थे। When I was a silly youngster, जब अकल नहीं थी, नौजवान थे। We drank, हम शराब पीते थे, गैम्बल्ड, जुआ खेल खेलते थे। <coughs> क्वारल्ड बैडली वन डे, और हमने एक दिन बहुत क्वारल हो गया, झगड़ा हो गया। Why think of it now, बीवी बोली जान दो जान दो, अब आप काय को सोच रहे हो सारी बात, अब हो गया वो, अब तुमने बोल दिया उसको, अब वो चले गया, और अच्छा वो तुमको उसने पहचाना नहीं, तुमने उसको पहचान लिया, बट तुमने उसको नहीं पहचाना। टाइम टू स्लीप, चलो अब सोने का टाइम हो गया है। He said yawning, उसने एक जमाई ली, and stretch himself on the peon, और इत्मीनान से वो कॉट पर सो गया। तो इस तरह बच्चों आपको स्टोरी समझ में आई होगी, है ना, कि कितना कितना सस्पेंस इस स्टोरी में था। चलिए हम एक्टिविटी सॉल्व कर लेते हैं और इस चैप्टर को ख़त्म करते हैं। ओके, हाँ बच्चों, पैसेज नंबर सिक्स की एक्टिविटी हम देख रहे हैं। ये लास्ट पैसेज है, द प्लेस वाज डेजर्टेड से लेकर लास्ट तक डाइजेस्ट का है पेज नंबर थर्टीन। हम यहाँ पे नवनीत के डाइजेस्ट से पढ़ रहे हैं जो English वर्जन वाला है। Okay, read the following sentences and choose the correct option. आपको सवाल आ सकता है फॉलोइंग क्वेश्चन, आप देखिए करेक्ट ऑप्शन लिखना है। जैसे reactions of the astrologer's wife to his news suggest that, wife को uh, जब इस एस्ट्रोलॉजर की लाइफ के बारे में न्यूज़ मिली तो वाइफ कैसी थी? अनअवेयर ऑफ हिज पास्ट, उसकी उसकी पिछली ज़िंदगी से अनअवेयर थी, यानी नावाकिफ थी। ओके, बाकी तो नेक्स्ट है ट्रू फॉल्स, है ना। जैसे when the astrologer came to know that the man whom he killed is alive, जब उसको पता चला कि जिसको उसने मारा था वो जिंदा है, he felt that he was relieved of his guilt, कि उसको ऐसा लगा कि अब अब उसे आ, उसका जो गिल्ट है, उसका जुर्म है, उससे वो रिलीव हो गया है। ओके, बिल्कुल सही है, true. Next, the moral of the story is that we must responsible about what we do, what we have done, should not run away from our mistakes. हमने अपनी गलतियों से नहीं भागना चाहिए, है ना। हाँ, मॉरल स्टोरी ये नहीं है, बल्कि we should be very responsible and we should not run away from our mistakes, इसलिए फॉल्स है। तो ट्रू फॉल्स में सेंटेंस को गौर से पढ़ना चाहिए, नहीं कम से कम अपने को मतलब समझ रहे हो तो कम से कम उसको पैसेज से मिला लेना चाहिए। Next, moral of the story क्या है? That we should never believe in superstitions. Okay, यहाँ पे uh, मतलब है कि हमने तोहम परस्तियों में नहीं पड़ना चाहिए। ओके, then ए टू है complex factual. Describe the load on the astrologer's mind. क्या दिमाग पर बर्डन था उसके, है ना? उसको क्या बर्डन आ गया था? He thought that he had killed a man after a quarrel. उसके दिमाग पर बर्डन था कि झगड़े के बाद एक आदमी को अपन ने मार दिए थे। He felt intensely guilty, उसको ज़िंदगी, उसको एहसास नदामत रहता था about this and he had run away from his village, इसलिए वो वहाँ से देहात से भागा था। This feeling of guilt was the load on the mind, right? ये उनका माइंड पे वो था, गलबा था, उसका डर था। Second, why why was the astrologer's wife happy? क्या उसकी बीवी खुश थी विथ his days earnings, दिन भर जो कमाया था? Yes. What did she plan to do? खुश थी ना? Yes, the astrologer wife was overjoyed with the day's earnings. और क्या प्लान था उसका? To buy some jaggery and coconut for his son, है ना, some sweets. Okay, then inference में क्या है? The astrologer had change his appearance and his person persona when he arrived in the city. जब वो शहर में आके रहने लगा तो उसने अपना हुलिया क्यों चेंज किया? Because he had killed a man after a quarrel. एक आदमी को मार के आया था ना। ही ही वॉज अफ्रेड, वो डरता था कि he would be arrested and jailed for the crime, कि अगर किसी ने पहचान लिया तो अरेस्ट कर लेंगे, जेल हो जाएँगी। हेंस टू अवॉइड, तो इस डिटेक्शन को अवॉइड करने के लिए he change his appearance in the city, उसने अपने हुलिये को तब्दील किया है। पर्सनल रिस्पॉन्स का क्वेश्चन क्या है? The astrologer wins, gets the sympathy criticism of the reader in the end. आखिर में स्टोरी में हम पढ़ने वालों की सिंपथी यानी uh, हमको रहम आ रहा है उस पर, है तो क्या क्यों आ रहा है, कैसे आ रहा है, तो उस पर क्रिटिसिज्म करना है या कुछ उसके हमको एक्सप्रेस करना है। I think I sympathise with the astrologer. Last में हमको, लास्ट में वो क्रिमिनल होने के बावजूद भी हम हमको उस पर रहम आ रहा है, क्यों? कि he did not try to intentionally kill Guru Nayak, वो जानबूझकर उसको नहीं मारा था उसने। तो it had happened in the heat of the moment, उस वक्त वो गर्मी गर्मी में हो गया होगा। Of course he should not have run away, उसने भागना नहीं चाहिए था, but should have accepted responsibility for his crime, अपने क्राइम की रिस्पॉन्सिबिलिटी उसने कबूल कर। How is genuinely sorry for that, great load is gone from today. और ये बात साबित करती है कि वो अच्छा इंसान है कि आज मेरे सर से एक बोझ चला गया है। इट, ये ये बात बताती है कि उसको एहसास नदामत था। Okay, then come to the vocabulary, last grammar हम बाद में पढ़ेंगे। Find examples of code mixing. Hindi अल्फाज कौन से थे? अन्ना, आनास है ना, आना, और पियोल, पियोल कहते हैं पलंग को। ओके, ये दो हिंदी अल्फाज। एक्सट्रैक्ट में एंटोनिम्स, अपोजिट अल्फाज, लाइट का अपोजिट होता है डार्क, डार्कनेस। ओके, नॉइस, शोर का अपोजिट है इस पैसेज में साइलेंस, खामोशी। फ्यू, कुछ का अपोजिट है मैनी, ज़्यादा। एंड डेड, मरा हुआ, अपोजिट है अलाइव, जिंदा। Okay, और काफ़ी सारे वोकेबलरी पेज नंबर पंद्रह और सोलह पर है, आप इसमें देखिए जो कुछ हमने पढ़ाया है और इसमें चैप्टर में जो कुछ ब्रेन स्टॉर्मिंग में है वो तकरीबन इसमें 90 परसेंट सॉल्व हो गया है। फिर भी आप एक बार देख लीजिएगा। उम्मीद है कि बच्चों आपको ये चैप्टर पूरी तरह से अच्छी तरह से समझ में आया होगा। थोड़ी सी स्पीड में हम इसलिए पढ़ाते हैं कि इतना सारा इंटरनेट पर लोड होने में बहुत मुश्किल होता है यूट्यूब पर, इसलिए थोड़ा बजाय हमको स्लो करने के आप अपनी स्पीड मेंटेन कीजिए। अल्लाह हाफिज़।